Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे यूएस के नए प्रेसिडेंट Donald Trump के बारे में। जैसे हम लोग को पता है कि प्रेजेंटली हम लोग देखें Donald Trump ने अपनी तरफ से यूएस में इलेक्शन जीता और पूरा दुनिया जो है उसमें बहुत सारे कंट्रीज है जो इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज के डेट में अगर देखा जाए यूएस में जो Donald Trump के सपोर्टर है वो लोग तो पागल हो गए हैं, इस लेवल पे वो लोग अपना सेलिब्रेशन चला जा रहा है। ऑन the other side अगर देखा जाए India में भी बहुत जगह में Donald Trump का जीत का जो है वो सेलिब्रेशन मनाया गया। डिफरेंट मंदिर में डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल जो है वो अपने तरफ से वर्शिप किया Donald Trump का सेलिब्रेशन को लेकर, हर कोई जो है बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है। और इसी बीच में हम लोग को एक चीज़ देख लेना है कि एग्जैक्टली ये जो Donald Trump का जीतना है या फिर Donald Trump as a president वापस जो आए हैं, ये क्या India के लिए अच्छा है या ख़राब। अगर ये देखना होगा तो हम लोग को ऑब्वियसली डेटा चेक करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग को पता है कि दो कंट्री के में रिलेशन कब अच्छा ग्रो होता है, जब दो कंट्री के बीच में अच्छा सा ट्रेड होता है। और नो डाउट हम लोगों को पता है कि India के साथ यूएस का जो ट्रेड होता है उसमें हमेशा India सरप्लस में रहता है, मतलब, मतलब India ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, ऑन the other side जो एक्सपोर्ट करता है उससे कम कीमत में India इंपोर्ट करता है, जिससे जाकर India को ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो अगर हम लोग ट्रंप जब प्रेसिडेंट थे, मतलब 2017 से 2021 का जो डेटा है वो अगर हम लोग चेक करें, या फिर उस टाइम में ट्रंप ने अपने तरफ से India के अगेंस्ट में या फिर India के लिए क्या-क्या कदम लिया था वो हम लोग अगर चेक करें तो हम लोग को एक क्लियर व्यू बन सकता है कि आगे जाके India और यूएस का जो रिलेशन है वो क्या ग्रो करने वाला है, या फिर ट्रंप India के लिए अच्छा होगा या फिर ट्रंप India के लिए हो सकता है कि कुछ कुछ सेक्टर में प्रॉब्लम क्रिएट करे। तो चलिए डेटा चेक करते हैं। 2017 में India और यूएस के बीच में जो ट्रेड हुआ था उसका टोटल वैल्यूएशन था 126 बिलियन डॉलर, जबकि 2018 में ये 142 बिलियन का टोटल ट्रेड में कन्वर्ट हो गया। 2019 में ये था आपका 146 बिलियन, मतलब टोटली ये जो देख रहे हैं हम लोग ये धीरे-धीरे ग्रो कर रहा है ग्राफ। और उसके बाद 2020 में जाके ये हो गया 113 बिलियन। आप पूछ सकते हैं कि भैया इतना ड्रॉप क्यों हुआ? इसके पीछे एक रीजन था, जो मेजर रीजन था वो था आपका कोविड। और अगर हम लोग नेक्स्ट ईयर भी देखें तो उस ईयर में भी ये जो अमाउंट है ये 113 बिलियन ही था, मतलब एग्जैक्टली ये सेम रहा जो पोस्ट कोविड ईयर था। मतलब हम लोग ये देख सकते हैं कि कोविड के टाइम में जब दुनिया पूरा थम गया था उस टाइम में भी India और यूएस के बीच में ट्रेड हो रहा था और टोटल जो ट्रेड हुआ था उस टाइम पर ईयर 113 बिलियन डॉलर का, जो कि एक अच्छा अमाउंट है। ऑन the other side अगर हम लोग प्रीवियस ईयर को चेक करें तो कंटिन्यूअस जो ट्रेड था India और यूएस के बीच में वो ट्रेड धीरे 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 ग्रो कर रहा था, जिस टाइम में Donald Trump as a president थे यूएस में। नो डाउट इसी टाइम पीरियड में India और यूएस के बीच में जो भी ट्रेड हुआ है उसमें हमेशा India सरप्लस में रहा है। 2017 में 19.7 बिलियन डॉलर, 2018 में 20.9 बिलियन डॉलर, 2019 में 17.5 बिलियन डॉलर और 2020 में 21.
9 बिलियन डॉलर India सरप्लस में रहा है और 2021 में ये 23 बिलियन डॉलर रहा है। तो देखा जाए India को हमेशा फायदा हुआ है, मतलब India जब भी यूएस के साथ ट्रेड करता है तो नो डाउट India सरप्लस में रहता है। और आगे अगर देखा जाए, ये जो डेटा मैंने आपको प्रोवाइड किया, इससे हम लोग को एक चीज पता चलता था कि जब Donald Trump यूएस के प्रेसिडेंट थे, at that point of time India और यूएस के बीच में जो ट्रेड था वो हमेशा ही बढ़ता जा रहा था। अगर आप इसके पीछे रीजन देखने जाए तो आपको तीन मेजर रीजन आपको सामने आएगा। बहुत बार दोनों कंट्री के बीच में बहुत सारे मीटिंग्स हुआ है, जिसमें मेजरली जो फोकस किया है वो है आपका टैरिफ रिडक्शन, इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट और ट्रेड फैसिलिटेशन मेजर्स, जिसके वजह से आगे जाके दोनों कंट्री अपने तरफ से मेहनत किया है और हमेशा दोनों कंट्री के बीच में जो ट्रेड है वो बढ़ता गया। साथ ही साथ India हमेशा सरप्लस में रहा, जिससे India का जो प्रॉफिट है वो बढ़ता गया। तो अभी तक जो डेटा मैंने आपको प्रोवाइड किया है इससे आपको क्लीन एंड क्लियर पता चल गया कि Donald Trump जब यूएस के प्रेसिडेंट थे तो नो डाउट अगर ट्रेड के हिसाब से देखा जाए तो ये एक पॉजिटिव साइन India के लिए था। अगर प्रेजेंटली आप सोचेंगे कि भाई ऐसे ही पॉजिटिव साइन हम लोग को देखने को मिलेगा तो ये सोचना बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि और भी कुछ डेटा है जो आपको देखना पड़ेगा। Donald Trump के प्रेसिडेंट रहते हुए ही Donald Trump अपने तरफ से बहुत सारा ऐसा डिसीजन लिया है जो India के लिए पॉजिटिव नहीं था, जिसके वजह से India को भी लॉस फेस करना पड़ा। फॉर एग्जाम्पल 2019 में ट्रंप ने अपने तरफ से जो स्टील और एल्युमिनियम है जो India से एक्सपोर्ट हो रहा था उस टाइम में यूएस में, at that point of time Trump ने अपने तरफ से उसके ऊपर टैरिफ इंपोज किया। India ने अपने तरफ से काफ़ी कोशिश किया कि आगे जाकर ट्रंप को रिक्वेस्ट करे और ये जो टैरिफ है इसको आगे जाकर यूएस रिमूव कर दे, मगर यूएस ने कुछ बात नहीं सुना, जिसके वजह से India को उस टाइम में थोड़ा सा लॉस झेलना पड़ा। On the other side India ने उसी टाइम में अपने तरफ से यूएस के बहुत सारे गुड्स के ऊपर रिटेलिएशन टैरिफ जो है वो इम्पोज कर दिया, जिससे आगे जाके India को थोड़ा सा राहत मिला। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए दोनों कंट्री में उस टाइम में जो रिलेशन था एग्जैक्टली एक दूसरे के ऊपर डिफरेंट टाइप ऑफ टैरिफ का जो वार था वही चल रहा था। इसके अलावा भी अगर हम लोग Donald Trump को देखें तो उनका जो स्पीच है वो हमेशा ही करते हैं कि भाई India जो है ये तो पूरा टैरिफ किंग है, ये हमेशा जो यूएस गुड्स है उनके ऊपर जो है टैरिफ वो इम्पोज कर देता है, आगे जाके यूएस गुड्स जो है वो India में कॉस्टली बन जाता है, जिसके वजह से यूएस कंपनीज जो है वो India में ज़्यादा बिजनेस कर नहीं पाता है। Donald Trump जब यूएस के प्रेसिडेंट थे उसी टाइम में India के ऊपर से प्रेफरेंशियल गुड्स ट्रीटमेंट को हटा लिया गया, जो कि Donald Trump का विश था, और आगे जाके इसके वजह से India को भी काफ़ी लॉस झेलना पड़ा। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Donald Trump ने अपने तरफ से India के ऊपर डिफरेंट टाइम में सैंक्शंस का भी धमकी दिया है। Donald Trump का कहना था अगर India आगे जाके क्रूड ऑयल ईरान से खरीदता है या फिर India अगर एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल है वो रशिया से खरीदता है, at that point of time Donald Trump अपने तरफ से India के ऊपर डिफरेंट जो सैंक्शन है वो लगा देगा।
तो अगर देखा जाए Donald Trump जैसे India के लिए एक टाइम में प्रॉफिटेबल था, on the other side Donald Trump अपने टाइम में अपने कंट्री के लिए भी सोचा है। ऐसा नहीं है कि Donald Trump सिर्फ India के बारे में सोचता है, और ये एग्जैक्टली नॉर्मल है। अगर आज के डेट में अगर India को भी देख ले तो India जो है सबसे पहले जो है नेशन फर्स्ट, वो India के लिए सोचता है। अगर मोदी जी कुछ भी डिसीजन लेते हैं वो सबसे पहले जो प्रॉफिटेबल होता है वो India के लिए, उसके बाद वो दूसरा कंट्री के लिए सोचता है। सेम एज अगर हम लोग Donald Trump को देखें, जब Donald Trump अपने तरफ से प्रेसिडेंट थे यूएस में, उन्होंने भी सेम किया है। उन्होंने भी अपने तरफ से डिसीजंस जो भी लिया है उस टाइम में, वही डिसीजंस के वजह से वो पहले देखा है कि भाई यूएस का पहले प्रॉफिट हो, उसके बाद दूसरा कंट्री को जो है हम लोग प्रेफरेंस प्रोवाइड करेंगे। ऑन द अदर साइड ये सब होने के साथ साथ पैरेलल में Donald Trump हमेशा ही मोदी जी के साथ जो फ्रेंडशिप है उसको काफ़ी वैल्यू दिया है। नो डाउट आज के डेट में अगर देखा जाए दुनिया में अगर Donald Trump के जो लिमिटेड फ्रेंड्स है, जो Donald Trump प्रोफेशनली जिन लोगों को फ्रेंड्स कहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम लोग ले लेके मोदी जी को, तो नो डाउट Donald Trump उनको बहुत ही अच्छी तरह से अपना अच्छा दोस्त मानते हैं। ऑन द अदर साइड हम लोग के मोदी जी भी Donald Trump को बहुत ही अच्छा दोस्त मानते हैं अपने लिए। मगर एक चीज़ हम लोग को समझना चाहिए, ये जो दोस्ती है ये एक प्रोफेशनल दोस्ती है, इसके बीच में जो आता है वो है आपका जियोपॉलिटिक्स। और हम लोग को जैसे पता है कि जियोपॉलिटिक्स में कुछ भी फ्री नहीं है। अगर हम लोग Donald Trump का सितंबर को स्पीच को ही फॉलो करें तो Donald Trump अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया कि भाई ये जो यूएस का टैक्सेशन सिस्टम है इसमें हम लोग चेंज लाएंगे। ऑन द अदर साइड जो कंट्री बाहर से गुड्स बना के यूएस में भेज रहा है, यूएस में बेच रहा है at that point of time, हम लोग उसके ऊपर और भी ज़्यादा टैक्सेस इंपोज करेंगे, जिससे हो सकता है कि India का डिफरेंट सेक्टर, फॉर एग्जांपल अगर हम लोग ले लें IT sector या फिर फार्मा सेक्टर, ये सब जो सेक्टर है ये सब सेक्टर में कुछ प्रॉब्लम है। ऑन द अदर साइड हम लोग को हम उम्मीद भी कर सकते हैं कि प्रेजेंटली जो कंडीशन है, प्रेजेंटली India और यूएस का जो रिलेशन है उसमें ऑब्वियसली यूएस हमेशा चाहेगा कि भाई India के साथ बैठ के बात करे। कुछ अगर 19-20 होता है at that point of time दोनों कंट्री मिल के इसको सॉल्व कर सकते हैं, जिसमें हो सकता है कि India के लिए कुछ टेम्पररी प्रॉब्लम राइज करे, on the other side long term में जाके वो प्रॉफिटेबल हो। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, इसके पीछे एक फैक्टर है, वो फैक्टर है आपका चाइना। हम लोग को पता है कि Donald Trump कभी भी नहीं चाहता है कि चाइना का जो मार्केट है, मतलब चाइना मेनली एक्सपोर्ट बेस्ड एक कंट्री है, चाइना का जो इकोनॉमी है वो आपका एक्सपोर्ट के ऊपर भरोसा है। On the other side China जो एक्सपोर्ट करता है, ज़्यादातर एक्सपोर्ट जो होता है वो आपका जो वेस्टर्न कंट्रीज है उन लोगों के एक्सपोर्ट करता है। Donald Trump हमेशा चाहता है कि चाइना ज़्यादा एक्सपोर्ट ना कर पाए, और ऑब्वियसली अगर चाइना का एक्सपोर्ट घटाना है तो नो डाउट जो डिमांड है वो तो एग्जैक्ट कांस्टेंट रहेगा, हो सकता है डिमांड और भी ग्रो करे, मगर वो सप्लाई कौन करेगा। प्रेजेंटली India अपने तरफ से इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी जो है वो ग्रो करे। On the other side India में आप जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स, वो लोग अपने तरफ से आके India में अपने तरफ से प्लांट सेटअप करे, जिसमें गवर्नमेंट अपने तरफ से बहुत सारे हेल्प भी कर रहा है। तो नो डाउट इससे हम लोग को ये पता चल जाता है कि हो सकता है कि कुछ सेक्टर में आगे जाके Donald Trump जब कंप्लीटली अपना जो नीति है वो अप्लाई करेगा, India को कुछ प्रॉब्लम आ सकता है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए वॉल्यूम में, India अपने तरफ से जो प्रोडक्शन कर रहा है वो प्रोडक्शन आगे जाके India के लिए एक नया लेवल खड़ा कर सकता है, या फिर जो वेस्ट का नीड है, जो जो प्रोडक्ट वेस्ट का नीड है वो प्रोडक्शन अगर India करता है at that point of time India को एक बेटर चांस मिलेगा, एक बेटर मार्केट मिलेगा, जिससे India और भी ज़्यादा जो फॉरेन करेंसी है या फिर जो यूएस डॉलर है वो अर्न कर पाएगा। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P L में जाके आप subscribe कर सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टाइप में बहुत सारे वीडियोस आपको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है वो सबको पता चल जाता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। और अगर आपको लगता है कि इन फ्यूचर जाके Donald Trump को चाइना या फिर शी जिनपिंग बीट कर सकता है, या फिर जो यूएस का प्रेजेंट कंडीशन है एग्जैक्टली यूएस से ऊपर भी चाइना जा सकता है, तो आप कमेंट कीजिए, क्योंकि आपका जो कमेंट है उससे मैटर करता है कि एग्जैक्टली आप क्या सोच रहे हैं और सबको आपका जो सोच है वो पता चलता है। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।